हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं BHAVESH GAJPAL आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Lakshya with Bhavesh Gajpal में। तो चैनल के साथ बने रहने के लिए चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है, तो आज मैं छत्तीसगढ़ मे मराठा सम्बन्धी प्रश्न जो भी पा, पांच पार्ट के वीडियो में बना चुका हूँ, ठीक है, छठवां पार्ट आज शाम को साढ़े पाँच बजे अपलोड होगा, प्रीमियर उसका, ठीक है, लाइव चलेगा, तो आप उसमें लाइव चैट का भी मज़ा ले सकते हैं और सेट रिमाइंडर, ठीक है, सेट रिमाइंडर डाल के रख सकते हैं। ये जो छत्तीसगढ़ में मराठा है, ठीक है, संबंधी प्रश्न है, इसमें 20 महत्वपूर्ण जो पुराने पेपरों में आए हुए क्वेश्चन है उसको मैं कराऊंगा। इसके पहले आपको मेरे पांच वीडियो भी देखने पड़ेंगे, क्योंकि पूरे जितने वीडियो में मैं पढ़ाया हूँ उसी से ही क्वेश्चन आए हैं, पुराने क्वेश्चन। ये आपको आज मैं प्रूफ के साथ दिखाऊंगा, ठीक है। तो आ, ये चार बजे की क्लास है, लाइव क्लास चल रही है, तो आप कमेंट बॉक्स में अपने उत्तर देते रहें, ठीक है, मैं उसके साथ जुड़ूंगा और आपके कमेंट का रिप्लाई भी करते जाऊंगा, साथ साथ आप अपने उत्तर देते रहें। तो छत्तीसगढ़ मे मराठा सम्बन्धी प्रश्न पढ़ने के पहले मैं एक चीज़ बता देता हूं कि इसके पहले मैं एक और पार्ट MCQ का पार्ट वन बनाया था, जिसमें मैं खनिज संसाधन के लिए वीडियो बनाया था। उस खनिज संसाधन के वीडियो में सातवें और आठवें क्वेश्चन में, जिसमें मुख्य खनिज और गौण खनिजों का प्रतिशत है, वो 2018-19 का आंकड़ा बता डाला था, जबकि पुराने वीडियो में मैं सही बताया था, ठीक है। तो उसको आप चेंज करते हुए गौण खनिजों, सातवें क्वेश्चन में जो गौण खनिजों का परसेंट है पाँच पर, पाँच परसेंट की जगह चार परसेंट कर लेंगे, ठीक है, और जो मुख्य खनिजों का परसेंट है वो छियानवे परसेंट कर लेंगे, छियानवे और चार हो गए सौ परसेंट, ठीक है। तो पंचानवे पाँच को बदलकर छियानवे चार कर लेंगे। ये आपको चेंजेस करने हैं उसमें, ठीक है। चलिए इस इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहेंगे लगातार, जल्दी जल्दी मैं आपको समय दूंगा क्वेश्चन पढ़ने का और आप कमेंट करते रहेंगे। पहला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की राजस्व व्यवस्था हेतु मेजर एगेन्यू ने निम्नलिखित में से किन कर्मचारियों को नियुक्त किया था? तो बरार पांडे, दूसरा पोतदार, तीसरा आमिल, चौथा अमीन। निम्न में से कौन सा आंसर सही है? चूंकि ये CGPSC लाइब्रेरियन 2017 का पेपर है, जैसे कि आप लास्ट में देख रहे हैं, देख पा रहे हैं, CGPSC LIB लाइब्रेरियन 2017 में आया हुआ पेपर है, पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। इसका आंसर क्या हो सकता है? A B C D E. किनकी किनकी नियुक्ति की गई थी जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएंगे आप। तो इसका आंसर होगा एक, दो और चार, सी इसका आंसर होगा। बरार पांडे, पोतदार और अमीन की नियुक्ति की गई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे कि मैं बताया हूं कि भाई आपको मैं प्रूफ दिखाऊंगा कि कौन कौन से पेपर में आया हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हैं कि CGPSC लाइब्रेरियन 2017 के पेपर में आया था कि नहीं आया था क्वेश्चन। हर क्वेश्चन जो 20 के 20 क्वेश्चन वो पुराने पेपर पे आए हुए हैं और आपको वहीं जो मैं पढ़ाया हूं उसी से इसके आंसर मिल जाएंगे।
अगला है, नागपुर के भोसला वंश निम्नलिखित में से कौन कौन से व्यक्ति सत्रह सौ अंठावन से 1811 तक छत्तीसगढ़ के शासक रहे? ये CGPSC ADPO 2017 में आया हुआ क्वेश्चन था। इस, इसमें क्या क्या है? मधोजी, बिंबाजी, चिड़मा जी, व्यमको जी। आंसर आपको देना है A B C D E में से, क्योंकि पीएससी में ई, पहले पांच ऑप्शन आते थे, सोलह के बाद ये बदल, सत्रह के बाद ये बदलकर चार ऑप्शन हो गए हैं और माइनस मार्किंग भी एक तिहाई हो गया, मतलब दशमलव छः छः अंक दो नंबर पे, इसलिए ये पांच ऑप्शन वाला है, उसी से उसी का क्वेश्चन है ये। तो ऑप्शन नंबर ए एक दो तीन, बी दो तीन चार, एक दो चार, एक तीन चार, एक दो तीन चार। इसका आंसर क्या होगा भाई? इसका आंसर होगा दो तीन चार, मतलब बी इसका आंसर होगा। बिंबा जी, चिड़मा जी, फिर व्यमको जी, ये तीनों ने शासन किया था। बिंबा जी भोसला के बाद थोड़े समय के लिए कुछ चार चार छः महीने के लिए चिड़मा चिमणा जी ने शासन किया था। उसके बाद व्यमको जी भोसला का सत्रह सौ नवासी और नब्बे में शासन आया। नवासी में जब शासन आया तो उन्होंने सूबा शासन लागू किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ के निम्नलिखित में से किस मराठा शासक ने सूबा सरकार शासन प्रणाली का सूत्रपात किया? एकदम एकदम सरल आंसर है ये, और ये क्वेश्चन सर्वाधिक बार पूछा गया है। ये भी CGPSC लाइब्रेरियन 2017 के पेपर में पूछा गया है, तो जल्दी से आंसर देंगे। व्यमकोजी भोसला इसका आंसर आएगा। क्या आएगा? बी इसका आंसर आएगा। सूबा सरकार स्थापित करने के लिए व्यमकोजी भोसला ने अपना योगदान दिया था। तीसरा का क्वेश्चन का आंसर आएगा बी। कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करते रहें। चौथा क्वेश्चन है, मराठा शासक बिंबाजी भोसले की पत्नी का नाम क्या था? ये CgVYAPAM महालेखाकार 2017 के पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। आनंदीबाई, वास्टा देवी, राधाबाई या बैजाबाई, क्या नाम था भाई? जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ए बी सी डी, आपको खाली ए बी सी डी लिखना है। चौथा का ए, पांचवा का बी, छठवा का सी, ऐसा करके आपको लिखना है। पूरा नाम लिखने की आवश्यकता नहीं है। ए बी सी डी ही केवल लिखे, चौथा का ए, पांचवा का बी, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ए, आनंदीबाई, ठीक है, रमा रमाबाई और उमाबाई, इनकी तीन पत्नियां थी, तो इनमें से आनंदीबाई को इसमें दिया गया है। चौथा का आंसर आएगा ए। पांचवा, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी मराठा कालीन छत्तीसगढ़ में परगना के अधिकारी एवं उसका दायित्व सुमेलित है? एक सही है, एक सुमेलित है, बाकी चार इसके गलत है, क्योंकि ये CGPSC असिस्टेंट डायरेक्टर, ठीक है, सेरिकल्चर में आया था 2017 के पेपर पे। तो इसके पांच ऑप्शन है, एक सही है, चार गलत है। जल्दी बताएंगे। कमाविसदार, नागरिक सैनिक एवं वित्तीय अधिकारी, बढ़कर परगना के आय व्यय का हिसाब रखना, बरार पांडे परगना के लेखा अभिलेखों की सुरक्षा, फड़नवीस फडनीस, ये फडनवीस है ना या फडनीस, परगना के राजस्व अभिलेखों को तैयार करना, पोतदार गांव के राजस्व अभिलेखों को तैयार करना। तो इनमें से कौन सा आंसर सही है, जल्दी से आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करने हैं।
जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए पांचवा का आंसर। तो पांचवे का आंसर होगा ए, कमामिजदार, ठीक है, जो नागरिक, सैनिक एवं वित्तीय अधिकारी होता था, अर्थात परगनों का प्रमुख अधिकारी होता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, छठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी छत्तीसगढ़ का मराठा शासन एवं कार्य सुमेलित है? मराठा शासक और उसके कार्य को सुमेलित करना है, एक सुमेलित है, चार नहीं है। ये CGPSC engineering service set A set one, पहले सेट में, पहला पेपर दो पेपर होता था, तो सेट पहले पेपर में 2015 के पेपर में आया हुआ है, ठीक है। ऑप्शन है बिंबाजी भोसले छत्तीसगढ़ अधिकार, व्यंकोजी भोसला छत्तीसगढ़ में सूबा, चिन्माजी भोसला छत्तीसगढ़ में मंदिर निर्माण, पुरसाजी भोसला छत्तीसगढ़ का अंग्रेजों को सौंपना, अप्पा साहेब भोसला स्वतंत्र छत्तीसगढ़ राज्य की स्थापना। तो इसका आंसर आएगा आपका विमको व्यंकोजी भोसला छत्तीसगढ़ में सूबा शासन स्थापित किया, ठीक है। छठवें का आंसर आएगा बी। आगे बढ़ते हैं, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक में लिखा है परगना व्यवस्था के अधिकारी, सूची दो है दायित्व, ठीक है। ये CGPSC असिस्टेंट प्रोफेसर 2016, जो अभी सहायक प्राध्यापक असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, CGPSC 2016 में आया हुआ। ए कमाविसदार परगने के आय व्यय का प्रभारी, बी फडणवीस परगने के प्रशासन का प्रमुख, गौटिया परगने के सामान्य स्थिति की सूचना बढ़कर गांव का प्रमुख। तो आपको option A B C D नीचे लिखा गया है, उसमें से चुनना है, ठीक है। कोई भी दो को पकड़ लोगे तो आपको समझ आ जाएगा। सबसे सरल है गौटिया, जो गांव का प्रमुख होता है। तो सी का चौथा आप ढूंढ लो, सी का चौथा किसमें है भाई? सी का चौथा बी वाले ऑप्शन और सी वाले ऑप्शन दोनों में है, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हो कमा विस्तार, जो परगने का प्रमुख अधिकारी होता है, ए का दूसरा, तो ए का दूसरा और सी का चौथा है बी ऑप्शन। तो इस प्रकार इसका आंसर आएगा बी आंसर सही आएगा। इस प्रकार आप कोई भी एक या दो को जानते हैं तो आप उसको पकड़कर बना सकते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा बी, ए का दूसरा, बी का पहला, सी का चौथा और डी का तीसरा। सातवां, अंग्रेजों से ठीक पहले छत्तीसगढ़ पर इनमें से किसका शासन था? ये CGPSC, एआरओ और एपीओ 2014 का क्वेश्चन है। तो किसका शासन था भाई अंग्रेजों से ठीक पहले छत्तीसगढ़ में? चालुक्य का, मराठा का, कलचुरी का, सोमवंशी का। तो इसका आंसर सबसे सरल है, मराठों का शासन था। आठवां का बी आंसर आएगा। अगला, निम्नलिखित कथन को पढ़िए। नागपुर के राजा रघुजी भोसला के सेनापति भास्कर पंत ने रतनपुर पर आक्रमण किया। दूसरा कथन है रतनपुर राज्य की सेना ने मराठों से युद्ध किया। तीसरा कथन है रतनपुर का राजा युद्ध करते हुए मारा गया, ठीक है। तो कौन से कथन सही है? चूंकि इसमें पांच ऑप्शन है, मतलब ये CGPSC का क्वेश्चन है, CGPSC एआरटीओ 2017 का, ठीक है, ये क्वेश्चन है। आपको जल्दी से आंसर देने हैं, कौन से कथन इनमें से सही है, एक दो तीन, एक दो, दो तीन, एक तीन या केवल एक सही है, है ना। तो इसका आंसर आएगा नौवे का, जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। केवल एक सही आएगा इसका आंसर, ई आंसर आएगा। नागपुर के राजा रघुजी भोसला के सेनापति भास्कर पंत ने रतनपुर पर आक्रमण किया, जबकि रतनपुर राज्य की सेना ने मराठों से युद्ध नहीं किया, सरेंडर कर दिया था उन्होंने। रतनपुर का राजा युद्ध करते हुए मारा गया, नहीं मारा था, ठीक है, उन्होंने क्या कर दिया, सरेंडर कर दिया था।
स्वयं हार मान गए थे। उनकी पत्नियों ने सफ़ेद झंडा दिखाकर हार मान ली थी, दोनों पत्नियों ने। उनकी दो पत्नियों के बारे में बताया हूँ जिन्होंने सफ़ेद झंडा दिखाकर हार मान ली थी, इसके बारे में मैं स्टोरी में बताया हूँ। आप मेरे वीडियोस पांच वीडियो और छठवां वीडियो आज जो डलेगा छः के छः वीडियो देखे आपके बीस के बीस क्वेश्चन बनेंगे, ये मेरी गारंटी है। आगे बढ़ते हैं दसवें क्वेश्चन की ओर। मराठों ने छत्तीसगढ़ में अपनी राजधानी स्थापित की थी, रायपुर में, रतनपुर में, खैरागढ़ में, रायगढ़ में। एकदम आसान क्वेश्चन है ये, CG Vyapam FI food inspector 2017 का क्वेश्चन है। रायपुर में, रतनपुर में, खैरागढ़ में, रायगढ़ में। जल्दी से आंसर दीजिए। दसवें क्वेश्चन का आंसर आएगा रतनपुर, बी आंसर आएगा रतनपुर में। सबसे पहले रतनपुर के शासक को अपने सामने झुकवाया मराठों ने भास्कर से सत्रह सौ इकचालीस में, जो उनका सेनापति भास्कर पंत था उन्होंने, और रतनपुर पर रतनपुर को राजधानी बनाया। ठीक है, दसवें का आंसर आएगा बी। ग्यारहवा, इस राज्य का प्रथम मराठा शासक निम्नलिखित में से कौन था? इस ये भी बहुत ही आसान क्वेश्चन आसान क्वेश्चन है। CG Vyapam फूड इंस्पेक्टर 2017 के पेपर में आया हुआ। A B C D, Bimbaji, Vyankoji, Parsoji, Appa Saheb. जल्दी से बताएंगे क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं बनाना चाहता मैं, बहुत मेहनत से क्वेश्चन तैयार किया हूँ, वीडियो को लास्ट तक देखें, बीस क्वेश्चन ही है केवल। तो इसका आंसर आएगा बिंबाजी भोसला प्रथम मराठा शासक। ग्यारहवा का आंसर आएगा ए। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस यूरोपीय यात्री ने मराठा शासन काल में छत्तीसगढ़ क्षेत्र का भ्रमण किया? वैसे तो तीन यूरोपीय यात्री आए थे, फॉरेस्टर, ठीक है, कोलब्रुक और एक का नाम भूल रहा हूँ, ठीक है, तो फिलहाल तो उस क्वेश्चन में नहीं है। तो देखिए A B C D E चार ऑप्शन है। CGPSC A D P P O 2012 के पेपर में आया हुआ, इलियट, रसब्रुक, कोलब्रुक, एगेन्यू, सिडवेल। तो वो जो यूरोपीय यात्री जो छत्तीसगढ़ का भ्रमण किया वो था कोलब्रुक। बारहवां का सी आंसर आएगा कोलब्रुक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहें। छत्तीसगढ़ में मराठा प्रशासन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? मराठा प्रशासन के संबंध में कथन सत्य जा, जांचना है आपको। एक सत्य है, बाकी चार असत्य हैं। cgpsc प्री 2015 का क्वेश्चन है ये। मराठों ने कलचुरियों की प्रशासनिक व्यवस्था को जारी रखा। मराठों का छत्तीसगढ़ के खालसा क्षेत्र पर प्रशासकीय नियंत्रण था। मराठा ना भू राजस्व का टहसाला बंदोबस्त, मराठा ने भू राजस्व का टहसाला टहसाला बंदोबस्त लागू किया। मराठों ने छत्तीसगढ़ का छत्तीसगढ़ का प्रशासन कलचुरी राजाओं को सौंप दिया। मराठों ने छत्तीसगढ़ में इजे इजारेदारी व्यवस्था लागू की। तो इसका आंसर आएगा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, इसका आंसर आएगा तेरहवें क्वेश्चन का बी। मराठों ने मराठों का छत्तीसगढ़ के खालसा क्षेत्र पर प्रशासनिक नियंत्रण था। जैसे कि मैं पढ़ाया हुआ था कि मराठा काल में दो क्षेत्र थे, खालसा क्षेत्र और जमींदारी क्षेत्र। खालसा क्षेत्र वो थे जिनका जिन पर प्रत्यक्ष नियंत्रण मराठों का होता था, और जमींदारी क्षेत्र वो थे जो, जो जिन जिन पर मराठा जमींदारों के माध्यम से कर वसूला करते थे। ठीक है, तो ये आपको पूरे मेरे पांचों वीडियो और छठवां नंबर का वीडियो जो आज डलेगा साढ़े पाँच बजे, ठीक है, आप लाइव देख सकते हैं उसको, तो उसमें आपको पूरा आंसर मिलेगा। तो इसका आंसर आएगा तेरहवां का आंसर बी। चौदहवां क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ के किस मराठा शासक ने सूबा व्यवस्था प्रारंभ की?
बिम्बाजी, चिड़माजी, व्यमकोजी, परसोजी, इनमें से कोई नहीं बताया था। सर्वाधिक बार आने वाला क्वेश्चन है। CGPSC AD ABEO 2013 के पेपर में आया हुआ, एबीईओ के पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है ये। तो जल्दी बताइए कौन, इसका आंसर आएगा सी, व्यमकोजी भोसला ने सूबा शासन प्रारंभ किया सत्रह सौ नवासी में। जब वो आए तो वहीं से ही सूबेदारी की नियुक्ति की गई सत्रह सौ नवासी नब्बे में। छत्तीसगढ़ में मराठा शासनकाल में निम्नलिखित में से कौन सी शासन प्रणाली लागू की गई थी? ये तो बहुत आसान है, CGPSC एडीपीपीओ 2013 के पेपर में आया हुआ। तो मराठों ने सूबा शासन प्रारंभ किया था, पंद्रहवा का सी आंसर आएगा। सोलहवां क्वेश्चन, मराठाओं ने छत्तीसगढ़ पर किस वर्ष आक्रमण किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बताया था कि रघुजी द्वितीय जब नागपुर पे शासन कर रहे थे तो उनकी आर्थिक स्थिति खराब हो गई थी, तो उन्होंने सोचा कि पूर्वी क्षेत्रों में जैसे बंगाल, बिहार, उड़ीसा क्षेत्रों में आक्रमण किया जाए, वहां से धन वसूला जाए। तो उसी कड़ी में सत्रह सौ इकतालीस में भास्कर पंत सेनापति के द्वारा, ठीक है, बुंदेलखंड पर डेरा डाला गया और यहाँ से मोहन सिंह के षड्यंत्र के परिणामस्वरूप छत्तीसगढ़ में उन्होंने आक्रमण किया था सत्रह सौ इकतालीस में भास्कर पंत के द्वारा, और नागपुर में प्रत्यक्ष शासन था वहाँ उस समय रघुजी द्वितीय का। तो इस प्रकार इसका आंसर आएगा सोलहवें का बी, सत्रह सौ इकतालीस। अगला सत्रहवां क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में मराठा प्रशासन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? कौन सा कथन नहीं है ज्ञात करना है। बाकी तीन सही है, एक गलत है, क्योंकि ये CGPSC असिस्टेंट डायरेक्टर हैंडलूम 2013 के पेपर में आया हुआ है, उस समय चार ही विकल्प थे। तो कौन सा सही नहीं है ज्ञात करना है, गलत है। तो प्रशासनिक इकाई परगना का मुख्य अधिकारी कमामिसदार था, ये सही है भाई। ग्राम प्रशासन गौटिया के द्वारा संपादित होता था। भू राजस्व वसूली के लिए कोटवार की नियुक्ति होती थी। ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायतों का कार्य, ग्राम पंचायतें कार्य करती थी। कौन सा सही नहीं है, कौन सा गलत है? जल्दी कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। जी हाँ, इसका आंसर नंबर सी गलत है। भू राजस्व वसूली के लिए कोटवार की नियुक्ति नहीं होती थी। कोटवार हाका पाड़ने जैसे कि और सूचनाएं देने का काम करता था, ग्राम स्तर पर गौटिया के अंतर्गत काम करता था। जबकि परगना का प्रमुख अधिकारी कामविस्तार होता था, ग्राम का प्रमुख गौटिया होता था और ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत न्याय का कार्य करती थी। इसका आंसर आएगा सी, सत्रहवां का सी आंसर आएगा। अठारहवां, केवल दो ही क्वेश्चन और बचे इसके बाद। छत्तीसगढ़ राज्य के प्रथम मराठा शासक थे रामराज प्रताप सिंह भोसला, शिवाजी भोसला, बिंबाजी भोसला, तुकाराम राव। तो आपको बहुत ही आसान है क्वेश्चन, CGPSC खादी खादी में आया है ये 2014 के पेपर पे। इसका आंसर आएगा बिंबाजी भोसला प्रथम मराठा शासक थे। अगला उन्नीसवां, छत्तीसगढ़ में मराठा प्रशासन में परगने का प्रमुख अधिकारी कौन होता था? बहुत ही आसान है, CGPSC सीएमओ के पेपर टू में आया है, 2010 के सीएमओ के पेपर में आया हुआ था ये, चीफ म्युनिसिपल ऑफिसर के पेपर में। तो परगने का प्रमुख अधिकारी कामविस्तार होता था। उन्नीसवां का ए आंसर आएगा। अंतिम क्वेश्चन इस वीडियो का, छत्तीसगढ़ में मराठा प्रशासन में निम्नलिखित स्थानों पर विद्रोह हुए, धमधा, बड़गढ़, कवर्धा, तारापुर। ये रिसेंट का क्वेश्चन है, CGVYAPAM 2016 का जो पेपर हुआ था, ठीक है, उसका क्वेश्चन है। तो किस स्थानों पर विद्रोह हुए आपको बताने हैं विकल्पों में से, एक दो तीन, दो तीन चार, एक दो चार, एक दो एक तीन चार और एक दो तीन चार। जल्दी से बताएंगे फटाफट किस जगह पर मराठा प्रशासन में विद्रोह हुआ था, बताया हूं मैं।
पाँच छः सात विद्रोह के बारे में पढ़ाया हूँ, ठीक है, और उसको हथियाया गया। तो धमधा, बरगढ़ और तारापुर में विद्रोह हुए थे, कवर्धा में विद्रोह नहीं हुए थे, ठीक है। धमधा, बरगढ़ और तारापुर, इस प्रकार इसका आंसर आएगा एक, दो और चार, सी इसका आंसर आएगा बीसवा का, ठीक है। और ये इसका मॉडल आंसर जो चल रहा है एक से लेकर बीस तक के क्वेश्चन का मॉडल आंसर। क्या आपको वीडियो अच्छा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और साथ ही लिंक को शेयर कीजिए। आप जितना लिंक शेयर करेंगे उतना ही अच्छा होगा। आप जितने भी व्हाट्सअप चलाते हैं, व्हाट्सअप ग्रुप है जो इससे संबंधित है, उसमें शेयर कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट परिप्रेक्ष्य से, व्यापम और पीएससी के परिप्रेक्ष्य से बहुत ही इंपॉर्टेंट ये MCQs है, ठीक है। साथ ही और वीडियो बनाना है एमसीक्यू से रिलेटेड कि नहीं, ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। धन्यवाद।